हेलो स्टुडेंट वेलकम टो माई यूटूब चैनल एकेम्टी कोर्स आज मैं क्लास नाइन का चेप्टर फॉर लिनियर एक्वेशन इंटु वेरियेबल का एक्सराइज 4.4 का कुश्चिन नमर्टू बताने जा रहा हूं वोड आए कि दा जिओमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन ओफु एक्स प्लस 9 is equal to zero as equation की तरह हमको जियोमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन करना है पहले बोल्ड आए कि one variable में कीजिए तो one variable में पहले से ही है तो आई एक्स का value निकालते हैं और represent करते हैं ठीक तो एक्स का value के लिए सबसे पहले तो two x यहाँ minus nine हो जाएगा क्योंकि nine को इधर भेज़ेंगे ट्रांस्पोस करेंगे तो तो x is equal to minus nine by two यहाँ multiply में था तो यहाँ यहाँ तो denominator में चला गया और divide में चला गया अब minus nine by two का value हो जाएगा आपका minus four point five ठीक four point five होगा अब देखिए यह एक्स एक्स का value है न तो मानिजिए एक्स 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 है अब इस एक्स एक्स पर हमको minus four point nine पर लाई कराना है ठीक यह हो जाएगा आपका one variable देखिए इधर होता है positive देखिए तो सिंब्ली सी बात है four point five कहां आएगा five और minus five और minus four के बीच में आएगा ठीक तो आपका यहाँ पास क्या लाई कर जाएगा एक्स इसकल टू माइनस 9.2 तो नाइन अपॉन टू यह आपका one variable में हो गया एक्स इसकल टू माइनस नाइन वाई टू आपका यहाँ पास लाई करेगा यह वन विरियाबल अब आए टू विरियाबल में बोला है जो second condition है तो टू विरियाबल करने के लिए हमको टू विरि है अब देखिए यह 2x प्लस 9 is equal to 0 तो यह एक विरियाबल था हम दो विरियाबल में कैसे कर सकते हैं तो दो विरियाबल करने के लिए एक विरियाबल के सामने 0 लगा देजिए 0 से म्ल्टिप्लाई करेंगे तो इसका इसका चल्कुलेशन हो जायगा 0 हो जायेगा एगे अब माइनस नहीं तो एक्स प्लस जीरो मॉल्टिप्लाइड टू इसको आप स्वाल करेंगे तो क्या जीरो आजाएगा सिंप्ली से बात है एक्स इसको लेते हैं तो यहां एक्स के मैनस नाइन ह्म डाइगा ठी सिंप्ली स्टे बात है जीरो से किसी इस अगर मल्टिप्लाइ किया जाए तो बना देता है तो जाएगा형स 4-90 x-10 भेज दिया जिसे यहां भेजा हूं तो यहां जागा माइनस 9 by 2 ठीक चलिए आइए अब इस चीज को आप जिग्राफ ली याने अपन ग्राफ पर रेप्रेजेंट करते हैं चलिए बोला है कि एक एकसीस पर हमको माइनस 9 by 2 ठोड़ना है तो सबसे पहले माइनस 9 by 2 का जब वैल्यू फाइंड करेंगे तो आपका जाएगा माइनस 4.5 अब सिंप्ली से बात है माइनस 4.5 कहां लाई करेगा माइनस 5 और माइनस 4 के बीच में चलिए यहां पास यह लाई करेगा बीच में ल कोडिनेट बनाएगा यहां पास बनाएगा माइनस 9 by 2,0 ठीक यह आपका एक कोडिनेट कंप्लेट हुआ दूसरा माइनस 9 by 2 यहीं पास है अब पोजेटिव 2 ठोड़ना है यही तो में कंफ्यूजिंग का पॉइंट है कि पोजेटिव 2 ठोड़ना है कि निगेटिव 2 अब कहां लाइक करता है ऊपर और निगेटिव कहां लाइक करता है नीठ ठीक य एक्स पर चलिए तो हमको क्या डूड़ना है य के जगापे प्लस 2 प्लस 2 उपर है तो इसके यहां से अगर परपेंडिकुल डालेंगे तो यहां पास आएगा क्योंकि इसके सीधे में आएगा च पहले साथे सीधे माइनस 9 2 तो मैईनस एकार रखा मैनस यहां पास यहां से परपेंडिकुल खीक यह और यहाँ से अपका का मिल जाएगा ठीक अब इसको आप स्केल की सहाथा से या किसी भी सहाथा से आप इसको मिला दीजिए चलिए हमने मिला दिया ऐसे ही जो आपका जो ग्राफ बनके रेडी हो गया यही आपका इस यह बी नाम दे दीजिए बस ऐसे ही तो करना है थैंक्यों और हमारा वीडियो सब्सक्राइब कीजिए एक लाइक कीजिए जय ही जय भारत